सोनीपत के गोहाना में मशहूर जलेबी बनाने वाले हलवाई मातूराम की दुकान पर उस समय सनसनी फैल गई जब बाइक सवार तीन अज्ञात बदमाशों ने दो करोड़ रुपए की रंगदारी मांगने के लिए दुकान पर करीब 30 से 40 राउंड फायर कर दिए। पुलिस का कहना है कि तीनों आरोपियों की पहचान कर ली है, जिन्हें जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। सूचना मिलते ही पुलिस कमिश्नर घटनास्थल का दौरा किया और पीड़ित हलवाई के परिजनों से मुलाकात की। साथ ही उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द से जल्द सभी आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। दरअसल गोहाना में जलेबी बनाने वाले मातुराम हलवाई की दुकान पर तीन बदमाशों ने ताबड़तोड़ फायरिंग कर दी और एक पर्ची फेंक कर फरार हो गए। फिरौती वाली लेटर में दो करोड़ रुपए की फिरौती मांगी गई थी। बदमाशों की सीसीटीवी फुटेज भी सामने आई है। इसके आधार पर हरियाणा पुलिस पूरे मामले की गंभीरता से जांच कर रही है। वहीं सोशल मीडिया पर फायरिंग और दो करोड़ फिरौती की जिम्मेदारी भाऊ गैंग ने ली है। फायरिंग के बाद गैंग ने दुकान के मालिक को धमकी भरा फोन किया है। इसमें कहा गया है कि काम करना है तो पैसे तैयार रखना, नहीं तो अंजाम देख लेना। हालांकि फायरिंग के बाद गोहाना व्यापारी वर्ग में पूरी तरह से दहशत का माहौल हो गया है। Sonipat police commissioner B Satish Balan ने बताया कि पूरे मामले में हरियाणा पुलिस गंभीरता से कार्रवाई कर रही है। हमने तीनों आरोपियों की पहचान कर ली है, जिन्हें जल्द से जल्द गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इसके लिए हमने पुलिस की आठ टीमें गठित की है। साथ ही हरियाणा एसटीएफ पूरे मामले में जांच कर रही है।